Thank you for coming to deep ji chat Guru Kalankit.
अरे कैरी भाई, लोग तुम्हें रोस्टर का भगवान मानते हैं, साला कुछ तो इज्जत रख लो अपनी। इसको लग रहा है कि इनका नाम बिगाड़ के इसने तो इनको रोस्ट ही कर दिया, ये तो काफी फनी हो गया है ना इल्यूमिनाटी भाई। ओह, ये तो मैंने भी कैरी का नाम बिगाड़ के इसको तगड़े ही रोस्ट कर दिया। अब तो मैं घर जाके अपनी मम्मी को बताऊंगा कि आज मैंने कैरी भैया को रोस्ट किया। अबे साले, तू चौथी में पढ़ता हुआ ग्यारह साल का बालक है क्या? तो कैसे हैं आप लोग? मुझे पता है कि तुम लोग का मूड भी मेरी तरह बिल्कुल ही खराब चल रहा होगा Carryminati की ये वाली नई वीडियो देख के। तो अब इस मूड को ठीक करने का सिर्फ एक ही तरीका है और वो है बदला।
क्यों, किस लिए, कैसे, ऐसे नहीं हो सकता।
क्यों और किस लिए का तो पता नहीं, लेकिन आज ऐसा ही होगा। ये जो तुमने पैरोडी के नाम पे नई बवासीर फैलाई है, इसका इलाज तो करना ही पड़ेगा। देखो, वैसे तो मैंने भी ये कभी सोचा नहीं था कि कभी ये दिन भी आएगा कि मुझे Carryminati को रोस्ट करना पड़ेगा, क्योंकि मैं कैरी को रोस्ट का गुरु मानता था, लेकिन तब मैं छोटा बच्चा था। वैसे अब भी मैं Carryminati की थोड़ी इज्जत करता हूँ या था, जब तक मैंने इसकी ये वीडियो नहीं देखी थी, क्योंकि ये वीडियो देखकर मेरा दिमाग घूम गया। साला मेरी जिंदगी के कुल चार मिनट और छत्तीस सेकंड बर्बाद हो गए हैं। अरे हाँ हाँ भाई, पता है मुझे कि ये वीडियो चौदह मिनट की है, लेकिन मैंने ये पूरी वीडियो स्किप कर करके देखी है कि कहीं तो कुछ जोक आएगा, कहीं तो ये पंच मारेगा, कहीं तो कुछ फनी देखने को मिलेगा, लेकिन नहीं आया तो क्या।
चूतिया के लौड़े।
अरे बस कर अब Carryminati, अब तो बड़ा हो जा। मानना कि तेरे यूट्यूब पे चालीस मिलियन सब्सक्राइबर्स हैं, तू एशिया का नंबर वन यूट्यूबर होगा, लेकिन गाली देने को रोस्ट करना नहीं कहते। हाँ पहले सबको लगता था, मुझे भी यही लगता था कि शायद यही रोस्ट है, गाली देने को ही रोस्ट कहते हैं, लेकिन अब तुम्हारे वो सभी सब्सक्राइबर्स बड़े हो गए हैं, कुछ तो बड़े हो गए, रोस्टर्स भी बन गए हैं, और इन लोगों ने बड़े होते होते अपने घर वालों से इतनी गालियां खा ली हैं कि इनको गालियों से नफरत हो गई है, और तुम फिर यहाँ पे रोस्ट के नाम पे गालियां दे रहे हो। अरे हाँ भाई, मुझे पता कि ये रोस्ट नहीं है, पैरोडी वीडियो है, लेकिन जो भी है इसमें कुछ तो फनी होना चाहिए ना। मुझे लग रहा है Carryminati जब भी स्क्रिप्ट लिखने बैठता होगा ना, तब जहाँ पे भी इसको लग रहा है कि पंच मारना या कुछ फनी करना है तो ये गाली लिख देता होगा, और अब तो वो भी सुनाई नहीं देती, यूट्यूब की गाइडलाइन की वजह से उस पर बीप लगानी पड़ती है। और जैसे कि तुम्हें पता है कि ये Carryminati की वीडियो, तो इसकी पूरी वीडियो में बस। अरे कैरी भाई, तुम ना ये वीडियो वगैरह बनाने को रहने दिया करो यार, तुम्हारी ये बीप सुनने से अच्छा तो मैं किसी रेलवे स्टेशन पे बैठ के किसी अच्छी सी ट्रेन का हॉर्न सुन लिया करूंगा। अभी अभी सूत्रों से खबर आ रही है कि Carryminati को उसकी नई वीडियो के लिए पड़ रही है गाली, उसको मिल रही है हेट, और इसको देखते हुए Carryminati ने अपनी वीडियो की स्क्रिप्ट राइटिंग का क्रेडिट दे दिया किसी और को, क्योंकि अगर गाली पड़नी है तो कैरी भाई क्यों खाएंगे। कैरी भाई अच्छी पॉलिटिक्स खेल लेते हो, अब एक काम करना, अपनी अगली पैरोडी वीडियो किसी पॉलिटिशियंस पे बना देना, और उसके बाद तो मुझे लगता नहीं कि दोबारा तुम्हारी कभी वीडियो आएगी भी। ओह सॉरी, थोड़ी गलत साउंड लग गई थी।
अब पूछो।
सर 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 वाईफाई पासवर्ड क्या है?
हाँ आसान है, कैपिटल ए।
हंसो भाई हंसो, फाइनली छत्तीस सौ गालियां सुनने के बाद हमें कोई जोक सुनने को मिला है।
हाँ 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 हाँ।
अबे तू क्यों हंस रहा है, तेरा करियर तो डाउन जा रहा है। नो डाउट कि Carryminati ने ये वीडियो बनाने के लिए पूरी मेहनत करी है, पूरा करैक्टर में आया है, भाड़े के टट्टुओं को, मेरा मतलब है इंस्टाग्राम रीलर से एक्टिंग करवाई है, पूरा सेट बनाया, प्रोडक्शन लेवल एकदम मतलब बढ़िया बनाने की कोशिश करी है, लेकिन फिर भी मज़ा नहीं आया। क्योंकि कैरी भाई मुझे लग रहा है तुम भूल गए हो कि ये जेनजीज का जमाना है, यहाँ पे हार्ड वर्क वाला नहीं स्मार्ट वर्क वाला आगे बढ़ता है, और बंदा तो अपनी गलतियों से सीखता है। तुमने अभी तो इतनी बड़ी गलती करी थी, वो फ्लॉप म्यूजिक वीडियो जिसमें तुम वो क्या कहते हैं उनको जो घर में शादी होने के बाद बधाई लेने नहीं आते, उनका नाम नहीं लूंगा मैं, टिकटॉकर्स भी कह सकते हैं उनको, उन्हीं की तरह नाच रहा था उस वीडियो में।
मुझे पास बुला मत शर्मा, तेरी याद में रोज हूँ जलता, दिखा दे तू अपना जलवा।
हाँ यही जो हलवा बनाया था तुमने, इसमें भी भाई इस बंदे ने पूरी मेहनत करी है, पूरा प्रोडक्शन लेवल हाई है, सेट बनाया, उसके बाद लड़कियां ढूंढ के लाया जो इसके साथ नाच सके, फिर अपने शक्ल पे ये मेकअप सा किया, पता नहीं क्या बनने की कोशिश कर रहा है, लेकिन फिर भी कुछ फायदा नहीं हुआ। लोग इस वीडियो के नीचे कमेंट कर रहे थे कि अरे भाई इससे अच्छा तो चरस गांजा पार्ट टू ही बना देता।
Sadhguru.
What? I wasn't sleeping. I was in a trance. Nuclear was playing. Peek, peek, peek.
अब एक मिनट, सदगुरु, लेकिन ये वीडियो तो मोटिवेशनल स्पीकर्स की पैरोडी है ना, तो सदगुरु का यहाँ पे क्या काम है? चलो अंकित बयानपुरिया का तो मानना कि वो आजकल ट्रेंड में चल रहा है, उसके ऊपर वीडियो बना के उसकी फोटो थंबनेल में लगा के उसकी जो नई ऑडियंस है, जो एक्टिव ऑडियंस है यूट्यूब पे, उसको तुम अपनी ओर खींचना चाहते हो, लेकिन सदगुरु?
Sadhguru, can you please answer? मैं बैठ क्यों नहीं पाता?
What? You can't sit? Why the hell didn't you tell me before? I am not a chiropractor. Next question.
तूने कौन सा बताया था?
अबे सालो कौन से सस्ते नशे फूक के ये वीडियो बना रहे थे तुम लोग? उस बंदे का क्वेश्चन था कि सर मैं बैठ नहीं पा रहा हूँ, और अगले कुछ चंद सेकंडों में वो बंदा बैठ जाता। देख कैरी, अब मुझे गुस्सा आ रहा है, इससे पहले कि मैं भी बीप लगाऊं।
राम राम भाई सारे ने आज 75 मोटिवेशनल डे चैलेंज का एक सौ सत्तानवा दिन है। सुबह उठ के हमने देखा बीरा भाई से और उससे सीखा, फिर हम बाथरूम में गए और बैक टू बैक करे, फिर गए हम पास वाले पार्क में जहां बड़ा हमने थोड़ा प्रोटीन और डाल दिया ऑटो के बीच।
देखो वैसे रोस्ट के नाम पे करी तो तुमने इस बंदे की इमेज ही खराब है, लेकिन फिर भी इस बंदे को रोस्ट करना बनता था, अंकित बयानपुरिया को रोस्ट करना बनता था, क्योंकि इसको देख के बहुत से लोग ये 75 हार्ड डे चैलेंज करने लग गए थे। साला जिन लोगों को ये भी नहीं पता कि 75 हार्ड चैलेंज है क्या, साला उन लोगों ने तो ब्लॉगिंग को भी अपने इस चैलेंज का हिस्सा मान लिया था, जिसकी वजह से यूट्यूब पे क्रिएटर्स की पॉपुलेशन और भी ज्यादा बढ़ गई है।
ये वाला कौन सा नोड?
कॉन्स्टिपेटेड सर।
नहीं यार, इस करेक्टर को मैं ज्यादा तवज्जो नहीं देना चाहता।
अरे नहीं नहीं भाई, इतना भी बुरा आदमी नहीं है ये। एक्चुअली इसके बारे में मैं बात इसलिए नहीं करना चाहता क्योंकि मैं इस पर ऑलरेडी एक डेडिकेटेड वीडियो बना चुका हूँ। अगर तुम्हें इसका रोस्ट देखना है तो जाके वो देख लो। फिलहाल यहाँ पे इसको यहीं पे छोड़ देते हैं।
Carryminati is here.
तो कैसे हैं आप लोग?
आठ साल से एक ही डायलॉग बोल रहे हो, कभी ओरिजिनल कंटेंट बनाने का सोचा?
अबे बनाता तो हूँ रोस्ट।
यू मीन गालियां? Carryminati लोग मैंने भी रोस्ट कर दिया।
लो लास्ट में आते आते अब तो ये खुद ही अपने आप को रोस्ट करने लग गया, क्योंकि इसको खुद को अपने आप पे इतना भरोसा था कि ये वीडियो इतनी ज्यादा बुरी बनी है कि कोई ना कोई तो इस वीडियो पे इसको रोस्ट कर ही देगा। तो किसी और से गाली खाने से अच्छा मैं खुद को ही गाली दे देता हूँ, थोड़ा फनी भी लगेगा ना।
अब ब्लूपर्स चला दे, वो एक्चुअली में फनी होंगे। हाँ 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 हाँ।
ये रही आपकी सेल्फी ठुल्लो के साथ।
The summer of.
हाँ अब इसको लगा हुआ कि यार वीडियो तो फनी बनी नहीं है, एक काम कर देता हूँ वीडियो के एंड में बीटीएस डाल देता हूँ, क्योंकि वीडियो में कुछ तो फनी होना चाहिए ना। लेकिन अफसोस, ये बीटीएस देखने के बाद तो मुझे हंसी क्या आनी थी, उल्टा मैं डिप्रेशन में चला गया। अरे रोहित, इसको बंद कर और अब किसी असली मोटिवेशन वाले को बुला ले।